जय श्री राम, जय श्री राम, जय जय श्री राम। अच्छा, ये जो वीडियो है इसमें हम लोग देखने वाले हैं डार्विन का क्या ओपिनियन था बायोलॉजिकल इवोल्यूशन पर। मतलब Darwinism क्या होता है, मतलब डार्विन ने क्या एक्सप्लेनेशन दिया कि न्यू इवोल्यूशन के बारे में उनका क्या विचार था, नए स्पीसीज के ओरिजिन के बारे में उनका क्या विचार था। तो देखें, डार्विन का जो मेन पॉइंट था ना, वो था Natural Selection. Natural Selection क्या होता है इसको तो हम डिटेल में देखेंगे। उससे पहले हम देखते हैं कि उन डार्विन ने ऑब्जर्व क्या किया था। देखिए, डार्विन ने पहली बात तो ये ऑब्जर्व की थी कि उन्होंने जो भी अपनी स्टडी की थी उसमें ये ऑब्जर्व किया था कि जितने भी लिविंग ऑर्गेनिज्म होते हैं वो रिप्रोड्यूस करते हैं और रिप्रोड्यूस करके high rate, high number of, large number of offspring को प्रोड्यूस करते हैं, जिससे उनका पॉपुलेशन इंक्रीज होता है। जैसे एक चूहा है, वो दर्जनों बच्चों को जन्म देता है और बहुत सारे ऑफस्प्रिंग प्रोड्यूस होते हैं, है ना। फिर उन्होंने कहा कि उन्होंने कहा कि total number of individuals is almost constant. फिर उन्होंने कहा स्ट्रगल फॉर एग्जिस्टेंस की बात की। स्ट्रगल फॉर एग्जिस्टेंस का मतलब क्या होता है समझें। स्ट्रगल फॉर एग्जिस्टेंस का मतलब ये है कि कोई भी लिविंग ऑर्गेनिज्म है उसके लाइफ में प्रॉब्लम तो आती हैं। अब प्रॉब्लम क्या आती है, जैसे मान लीजिए उसको फूड का स्ट्रगल हो गया, है ना, फिर उसको शेल्टर का प्रॉब्लम आ गया, फिर उसको मेटिंग पार्टनर का प्रॉब्लम आ गया, मतलब उसको रिप्रोड्यूस करना है, तीनों चाहिए, रिप्रोडक्शन भी चाहिए। तो डार्विन के अकॉर्डिंग, डार्विन के अकॉर्डिंग क्या है ना कि ये चैलेंज जो होता है, इस चैलेंज को सबको फेस करना होता है, है ना। और डिजीज हो सकती हैं, कोई भी प्रॉब्लम आ सकती है, तो उस चैलेंज में जो है कि जीतना पड़ता है एनिमल्स को। फिर उन्होंने नेक्स्ट बात की वेरिए-, वेरिएशन की बात की। वेरिएशन में उन्होंने क्या कहा कि इवन कोई इंड-, अगर जैस-, जैसे उन्होंने एक एग्जांपल दिया, जैसे हम ह्यूमन है तो human, even we all human belong to same species, still there are differences. हम इतने, हम लोग जो हैं अलग-अलग हैं, हम लोग जो हैं ये सारे एक ही स्पीसीज के हैं ना, अलग-अलग तो नहीं है, लेकिन फिर भी हमारे बीच में डिफरेंसेस तो है ना। हमारे बीच में जो डिफरेंसेस होते हैं एक ही स्पीसीज के अंदर, उसको वेरिएशन कहते हैं। डार्विन के अकॉर्डिंग एक ही स्पीसीज के अंदर दो इंडिविजुअल के अंदर जो अंतर होता है उसको वेरिएशन कहते हैं। फिर उन्होंने सुपर इंपॉर्टेंट बात कही survival of fittest. Survival of fittest की बात कही कि उन्होंने कहा कि जो लाइफ में स्ट्रगल होता है उस स्ट्रगल में के अगेंस्ट में जो सबसे अच्छी तरह से उस स्ट्रगल से लड़ लेता है और रिसोर्सेज को यूटिलाइज कर लेता है, हम उसको मानते हैं ये सबसे ज़्यादा फिट है। और लास्ट बात कही Natural Selection की, उन्होंने कहा कि जो रिसोर्सेज हैं उसको यूज करने में जो सबसे ज़्यादा सक्षम होता है वही ज़्यादा रिप्रोड्यूस करता है, और जो ज़्यादा रिप्रोड्यूस करता है उसको नेचर सेलेक्ट कर लेता है, है ना। फिर उन्होंने कहा एक टर्म, एक टर्म होता है बायोटिक पोटेंशियल। किसी भी लिविंग ऑर्गेनिज्म के अंदर आइडियल कंडीशन में ऑफस्प्रिंग प्रोड्यूस करने की क्षमता, तो उन्होंने कहा कि जो भी सक्सेसफुल होता है ना उसका हाई बायोटिक पोटेंशियल होता है। फाइन। अब एक, एक एग्जांपल लेते हैं, एक ऑर्गेनिज्म है और उसने खूब सारे ऑफस्प्रिंग प्रोड्यूस किए। अब जो ऑफस्प्रिंग प्रोड्यूस किए वो सारे ऑफस्प्रिंग जिंदा तो नहीं रहेंगे ना, उसमें से कुछ मरेंगे भी, वो एडल्टहुड को नहीं अचीव कर पाएँगे, लेकिन some of them reach to adulthood, और जो एडल्टहुड में रीच करेगा, जो एडल्टहुड में रीच करेगा वो रिप्रोड्यूस करेगा, और जो रिप्रोड्यूस करेगा तो ऑफस्प्रिंग प्रोड्यूस करेगा। तो ये जो है, ये जो सेकंड कंडीशन है, ये फर्स्ट से डिफरेंस तो हो गया ना। तो उसका रिजल्ट क्या हुआ कि इसने इसके अंदर हमने देखा डिफरेंशियल रिप्रोडक्शन देखा। डिफरेंशियल रिप्रोडक्शन का मतलब क्या है, इसने ज़्यादा ऑफस्प्रिंग प्रोड्यूस किया और ज़्यादा इनके कंपेयर में ऑफस्प्रिंग प्रोड्यूस किया इन्होंने, और ऑफस्प्रिंग प्रोड्यूस किया तो अपना नंबर इंक्रीज किया, जब अपना नंबर इंक्रीज किया तो ये भाई यही छा गए, है ना। तो हम कहेंगे नेचर ने इनको सेलेक्ट कर लिया, और यही होता है Natural Selection. फिर यहाँ पर बात आई struggle for existence. Struggle for existence जब कहीं भी अप्लाई होता है तो उसी में पहचान में आता है कौन ज़्यादा फिट है, मतलब कौन रिसोर्सेज को और अच्छी तरह से यूटिलाइज कर लेता है। अच्छा, ये जो सर्वाइवल ऑफ फिटेस्ट का जो टर्म था ना, ये फ्रेज था ना, इसको हर्बर्ट स्पेंसर ने दिया था, डार्विन ने नहीं दिया था, ठीक है। अच्छा, फिर एक और बात, वेरिएशन किसी भी पॉपुलेशन में क्यों होता है? तो म्यूटेशन जो होता है, म्यूटेशन का मतलब क्या होता है? Change in DNA. Mutation is change in DNA. Mutation is the ultimate source of variation. Mutation जो होता है वो वेरिएशन का अल्टीमेट सोर्स होता है, पहली बात। दूसरी बात उन्होंने की रिकॉम्बिनेशन की बात की। रिकॉम्बिनेशन मतलब क्या है कि न्यू, जब दो इंडिविजुअल्स सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करते हैं तो उन दोनों के कैरेक्टर नेक्स्ट जनरेशन में जाते हैं ना। तो होता क्या है कि दोनों का नया कॉम्बिनेशन आता है और उस कॉम्बिनेशन से भी वेरिएशन होता है। फिर उन्होंने कहा कि दो पॉपुलेशन है जो वाइडली सेपरेटेड है, उन दोनों के बीच में अगर इंटरब्रीडिंग होगी तो उस इंटरब्रीडिंग से क्या होगा, नए ऑफस्प्रिंग प्रोड्यूस होंगे। जैसे मान लो कि आप हमारे इंडिया के राजीव गांधी जो जो थे, उन्होंने इटली में मैरिज किया, तो मैरिज किया तो ये वाइडली वाइडली सेपरेटेड पॉपुलेशन में क्या हुआ, इंटरब्रीडिंग हुई, तो ऑफस्प्रिंग के रूप में आए ना हमारे राहुल जी। हाँ, फिर डार्विन के अकॉर्डिंग फिटनेस का मतलब क्या होता? देखिए डार्विन का फिटनेस का मतलब क्या था कि फिटनेस जो होती है, उन्होंने कहा fitness is the end result of the ability to adapt and get selected by nature. मतलब जो चेंजेज आते हैं उस चेंजेज में जो जितनी अच्छी तरह से तरीके से अडेप्ट कर जाता है, जिसके पास जितनी ज़्यादा क्षमता होती है अनुकूलन करने की, उसी को नेचर सेलेक्ट कर लेता है। जो ये काम नहीं कर पाता वो रिजेक्ट हो जाता है। फाइन। अब देखिए डार्विन के अकॉर्डिंग, डार्विन के अकॉर्डिंग इवोल्यूशन क्या होता है? तो डार्विन के according evolution is the change in the genetic composition of a population which is brought about by natural selection and which act upon the very variability of in variability in population. कोई भी पॉपुलेशन है उसके जेनेटिक कॉम्पोजिशन में Natural Selection की वजह से चेंज आना, किसी भी पॉपुलेशन में Natural Selection की वजह से उसके जेनेटिक्स में चेंज आना और वेरिएशन आना, ये है इवोल्यूशन। अच्छा, डार्विन ने ना एक्चुअली दो पॉइंट दिए। फाइन, डार्विन ने दो पॉइंट दिए, वो दो पॉइंट उसके थियोरी के सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है। उसमें उन्होंने एक कॉन्सेप्ट कहा, थियोरी, उन्होंने बात की ब्रांचिंग डिसेंट की बात की। इसमें ने उन्होंने बताया कि एक स्पीसीज नई स्पीसीज कैसे आती है। तो उन्होंने कहा कि हमारे पास एक एग्जिस्टिंग स्पीसीज है, उसी स्पीसीज से एक नई स्पीसीज ऐसे एज ए ब्रांच इवॉल्व होती है। ठीक है, हमारे पास एक एग्जिस्टिंग स्पीसीज है एक्स, एक्स तो रहेगा ही, इसी से new species as a branch evolve होगी, इसे वो कहते हैं theory of branching descent. Fine. फिर उन्होंने बात किया Natural Selection, वो तो कहा कि भाई ये तो हमने डिस्कस ऑलरेडी कर लिया है कि नेचर जो होता है वो उसी को सेलेक्ट करता है जिसके पास बेटर वेरिएशन होता है। तो इस वीडियो में हमने क्या-क्या देखा देख लेते हैं। सबसे पहले डार्विन के जो मेन पॉइंट्स थे हमने उसको देखा। फाइन, डार्विन के मेन पॉइंट देखने के बाद से हमने देखा कि डिफरेंशियल रिप्रोडक्शन क्या होता है, फिर हमने देखा सर्वाइवल ऑफ फिटेस्ट क्या होता है, वेरिएशन क्यों आता है, फिर हमने देखा कि डार्विन की जो थियोरी थी उसके मेन दो पॉइंट क्या थे, एक तो था ब्रांचिंग डिसेंट और दूसरा था Natural Selection. तो इत-, इस वीडियो में इतना ही रहने दीजिए, बाकी देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में। आज्ञा दीजिए।